देव दिपावली और गुरु नानक देवजी के प्रकास्वोत्सों पर आज काशी को आधुनिक इंफ्रास्ट्रेक्टर का एक और उपहार मिल रहा है इसका लब काशी के साथ ही प्रयाग राज के लोगों को भी होगा आप सभी को बहुत बहुत बढ़ाई मुझे आध है साल 2013 में मेरी पहली जन्सभा इसी मैदान पर हुई थी और तब यहां से गुजरने वाला हाइवे फोर लेन का था आज बाबा विश्वनात के आशिरवात से यह हाइवे छे लेन सिक्स लेन का हो चुका है पहले जो लोग हंडिया से राजा तलाब आते जाते थे उन्हें पता है इस हाइवे पर कितनी जादा मुश्किले आती थी जगह जगह जाम बहुत धिमे ट्रैफिक दिल्ली और दूसरे सहरों से भी जो लोग आते थे वो इस रास्ते पर आकर परेशान हो जाते थे सत्तर किलोमिटर से जादा का ये वो सफर अब आराम से होगा तेज रप्तार में होगा इस हाइवे के चौड़ा होने से काच्ची और प्रयाग के बीच का आना जाना अब और आसान हो गया कावड यात्रा के दौरान कावडियों को और इस छेत्र के लोगों को जो परेशानी होती थी अब वो भी समाप्त हो जाएगी इतना ही नहीं इसका राब कुम्ब के दौरान भी मिलेगा भाईयों और भेनों आस्था से जुड़ी जगह हो या फिर किसी विशेश काम की लोग कहीं भी आने जाने से पहले जरूर देते हैं कि वहां आना जाना कितना आसान है इस प्रकार की स्युविधाएं देशी विदेशी हर तरह के टुरिष्टों और स्रद्धालूं को भी प्रोट्साहित करती हैं बीते वर्षों में काशी के सुंद्री करण के साथ साथ यहां की कनेक्टिविटी पर जो काम हुआ है उसका लाब अब सब दूर दिखाई दे रहा है नई हाइवे बनाना हो, पूल थाइव ओवर बनाना हो, ट्राफिक जाम कम करने के लिए रास्तों को चौड़ा करना हो जितना काम बनारस और आसपास के इलाके में अभी हो रहा है उतना आजादी के बाद कभी नहीं हुआ बनारस का सेवक होने के नाते, मेरा प्रयाश यही है कि बनारस के लोगों की दिक्कते कम हो, उनका जीवन और आसान बने पिछले छे वर्षों में बनारस में हजारों करोड रुपिये के प्रोजेक्स तेजी से पूरे किये गए हैं और बहुत सारी परियोजनाओ पर काम चल दा है एरपोर्ट से शहर को जोड़ने वाली सडक आज बनारस में विकास कारियों की पहचान बन गई है रेल्वे स्टेशन की कनेक्टिविटी भी बहतर हुई है यहां से कुछ दुरी पर ही रिंग रोड फेस टू का भी कारियों तेजी से चल रहा है इसके पूरा होने से सुल्तानपूर, आजमगड और गाजीपूर से आने जाने वाले भारी वेहान, भारी वेहिकल्स शहर में एंट्री लिये बिना सीधे इस नए सिक्स लेंड हाइवे से निकल सकेंगे वहीं जिन दूसरे हाइवे पर निरमान कारियत चल रहा है वो भी जल्द ही पूरा करने का प्रयास किया जा रहा है इन हाइवे के बनने से वारानसी, लखनव, आजमगड और गोरकपूर की यात्रा और आसान हो जाएगी